नमस्कार दोस्तों सीजी जॉफ्साइन एजूकेशन के एक और नए वीडियो में भाई हिमन्त आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पीटी पीपीटी और पीपीएस्टी से संबंधित जो भी एक्जाम हो होने वाली है उसके लिए हम बीच दिन में प्लान कैसे बना सकते हैं और इसको हम आसानी से इसको एचीप कर सकते हैं इसको पास आउट कर सकते हैं तो दोस्तों इस वारे में मैं आज जबरदस्त प्लान ले करके आया हूं कि पीईटी पीपीएस्टी पास करने के लिए पर पाइंट आउट करके रख लिया है अब आप यह सोच रहे हैं कि हमारे पास बहुत दिन का समय है लेकिन आप 20 दिन का प्लान क्यों बनाए हैं तो दोस्तों जीतना बड़ा गोल होगा उतने ही बड़ा आपको मज़ा आने वाला है इसको हासिल करने में लेकिन 20 दिन का टार इसकों दिन का प्लान रखा हूँ ताकि आप लोग परिछा के पहले ही पूरी पूरी परी किस तरीके से यहां पर एक्जाम के लिए तयार हो जाएंगी इस प्लान को मैं आप लोगों के लिए यहाँ पर नोट डाउन क्या हुआ हूँ और इस एक्जाम में आप लोग बहुत से विद्यार्थियों के मन में यह चल रहा है कि यहाँ पर इस साल कट अप कितने होने वाली है ताकि इसी के सारे हम परिष्छा की तैयारी कर सकें दोस्तों आप लोग कटाप के उपर बिल्कुल मर जाएए आप अपना टार्गेट सेट कर लिजे आप ये टार्गेट रखे कि भाई मुझे तो एक्जाम में कम से कम 90 प्लस से उपर मुझे नंबर लाने है ये आप बिल्कुल ठान लिजे मैं 90 प्लस से उपर लाने में लाने ह चाहे कट अब कितनी भी हो जाए लेकिन आप टार्गेट 90 प्लस का बिलकुल रख लिजे अपने मन में ठान लिजे कि 90 प्लस मुझे लाना है चाहे कुछ भी हो जाए तभी आपका दाखिला जो है सासकी कॉलेज में भी आपको मिल सकता है चाहे आपका कट अब कितना भी हो पर हम बात कर लेते हैं यहां पर मैंने और लगा है आप लोग देख सकते हैं और आप लोग राइटिग में थोड़ा सा कम्फोर्माइज करिएगा क्योंकि मेरा राइटिंग उतना चग नहीं बनता है तो चलिए अब पहला बात कर लेते हैं कि स्टडी time पीरेड हमारा क्या होना ची आप जब सीजी पीटी का एक्जाम कर रहे हैं तो यह लेवल इतना छोटा रही है क्योंकि यह कंपुटेशन एक्जाम है और जीतने बच्चे भरे हैं तो उसमें से आपको सबसे आगे निकल करके शामने आना है तो यहां पर आपके लिए सबसे प 20 दिन का जो मैं प्लान बनाया हूं उसमें आप पास हो पाएंगे जैसे कि आप 6 घंटे प्रती दिन पड़ रहे हैं चलिए मैं आपको पास से 6 जैसे आप 5 घंटा भी करते हैं तो भी आपके लिए अच्छा है लेकिन मैं यहां पर आप लोग को बताना चाहूं कि अच्छा तैयारी के लिए आप कम से कम 6 घंटा जरू से पड़िए चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि हम एक्जाम का लेबल हम किस प्रकार से यह कर सकते हैं परिछा की लेबल की तैयारी हम कैसे करेंगे और इसकी जो परिछा में आने वाली जो कठनाई होती है उस पर कैसे कैस से हम फोकस कर सकते हैं तो इसकी लिए मैंने 50 70 और 30 का रेशियो बनाया हुआ इस अंग बात में मैंने यह पूरे तीरों को बाट दिया है कि इस प्रकार से कैसे यहां पर आप लोग समझ लिए 50 परसेंट ऐसे आएंगे जो आपको इजी वे में आप पास कर लेंगे ठीक है दोस्तों तो यहां पर आप लोग 50 नंबर के प्रस्ण ऐसे आएंगे जो आप बहुत ही आसानी से इसको बना सकते हैं अर्थात यह इजी होने वाली है 50 अंक के जो प्रस्ण है वो इजी हो जाएंगे उसके बाद यह शेकन 70 अंक जो ऐसे होंगे जो मेडियम लेबल के होंग 70 जो अंक हैं ऐसे होंगे जो मेडियम होंगे आपको ज़ादक सरल भी नहीं होगा और नहीं ज़ादक कठीन होगा तो यहां पर 70 नंबर के ऐसे हैं मैंने इस प्रकार से बांट लिया है और 30 नंबर ऐसे होंगे जो आपको कही न कहीं इस परिच्छा पे आपको थोड़ा सा दिक्कट डाल सकता है अर्थात मेरा कहने का मतलब यह है कि यह टफ हो सबता है ठीक है दोस्तों अगर आप लोग समझ पा रहे हैं यह मेरा प्लान है आप लोग प्लान और बढ़ा सकते हैं लेकिन यह कूछ ऐसा ही होता है मैंने बहुत सारे कुश्चन पेपर को निकाल के द तीन विशाय आपका आने वाला है चाहे PPT की बात करें या PAT की बात करें तो यहां फर physics, math, physics और chemistry से 50-50 mark के आने वाले हैं तो इसको आप किस प्रकार से divide करना चाहते हैं तो इस पर आप कैसे focus करेंगे अब अगर आपको लगता है कि आपका math कमजोर है तो उस पर आप ज़्य physics में आपका थोड़ा है तो उस पर ज्यादा focus ना करें जो आपको ज्यादा टफ लगता है उस पर आप यहां पर focus जरूर से करिए तो चलिए दोस्तों यहां पर focus तो हमको तीन ही subject पर ज्यादा करनी है ज्यादा क्या यही subject आपका आने वाला है आप कक्षा अगर आप यह च coaching का समभाएं अगर मानलो आपका मैंने जैसे 6 घंटा बताया आपको coaching में मानलो आप 2 घंटे भी जाते हैं और आपके पास तो यह इस दो घंटे को आप इस coaching में जोन लीजिए चलिए भाई आपके पास ज्यादा हो रहा है तो बज गया 4 घंटे बजे हैं आपके पास तो य चार घंटा को इन तीनों सब्जिक्त में डिवाइट कर लीजिए चलिए आगे और बात करेंगे तो इस पर अभी focus उतना ज्यादा नहीं करते हैं दोस्तों वीडियो को पूरा अंत तक जरू देखना पूरी 20 देश का प्लान आपको पूरी पूरी पता पता चल जाएगा औ और आपका 90 प्लस नंबर आ सकता है अगर आप मेरी इस प्लान को फॉलो करते हैं तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं how to study हम इसकी तयारी कैसे करें पीटी पीपीटी हम तो फाम भर लिए हैं और फाम भरने के बाद हम इसकी तयारी कैसे करेंगे तो देखे हमारे पास दो प्रकार के student होंगे तो पहला मैंने बार दिया है beginner होंगे जो पहली बार परिष्छा दिला रहे है उसके लिए है और बहुत लोग ऐसे होंगे जिनको experience रहेगा कि उस exam को उन्हेंने पहले भी दिला चुका है तो इन दोनों के लिए मैंने अलाग अलाग प्रकार के बार दिया है दो भाग में बार दिया तो पहला लिखा हूं मैंने beginners के बारे में जो पतली बार इस exam को attend करने वाले तो उसके लिए सबसे पहली बात तो यह है कि इन concept उनको पहली beginner को concept clear होनी चाहिए concept clear होना चाहिए कि इसका मतलब यह है कि आप पूस्तक ले दिया और पूस्तक ल सुरू से आखरी तक अगर देखेंगे तो आपका पूरा concept आपका clear होना चाहिए जो book में पूरा theory दिया हुआ है उसको आपको पढ़ना पड़ेगा वहां से पढ़ करके आप उसको objective टाइप से जो question है उसको आपको करना पड़ेगा चाहे आपको coaching करना हो या self study करना हो लेक coaching को दे दीजिए तो आप निश्ची तोर पर मैं कह सकता हूं कि आप इसके लिए active हो जाएंगे और इस exam के लिए पूरी तरीके से आप तयार कहीं न कहीं हो जाएंगे तो यह रहा beginners के लिए starting से आपको शुरू करना है theory से लेकि पूरा starting अब दूसरी बात आ जाता है कि experience होत के लिए बता रहा हूं कि यह ऐसे विद्यारती है जिहोंने उसको कुछ न कुछ अनुभव है और उनको कुछ idea है इस बारे में तो ओलो क्या करेंगे इसके बारे में जो selected topics है जो आपको ज्यादा कठिन लगती है उस विशाय को आप लोग जरूर से prepare कि जिए उसको preparation जरूर करें उसी पर ज्यादा focus करें ताकि आपने जो पीछले बार गलती की उस बार ओ गलती नहीं होनी चाहिए क्योंकि आपको अनुभव है कि किस प्रकार से प्रशना आते हैं और उसको किस प्रकार से achieve करना है उसको किस प्रकार से attempt करना है उन तीन घंटा में तो इस प्रकार से आप जो है selected topics बनानीजे कि आपके पास जो जो कठीन लगता है उस उस विशाय को आप जरूर से पढ़िए तो आपका यहां से clear हो जाएगा चले दोस्तों अब अगना नेश्ट हम देखते हैं यहां पर मैंने third point बनाया है two subject per day अर्थात दो विशाय को आप यहां पर तीन subject आने वाले हैं physics, chemistry, math, गनित, भौतिक, रसायनसास तीन subject आने वाले हैं तो तीन subject में आप दो subject को per day आप बिल्कुल पढ़िए क्योंकि यहां पर divide time slot अर्थात मैंने उस divide कर दिया है दो विशाय को slot में कि अलग-अलग time में पढ़िए तो इसकी लिए कैसे क्या हूँ मैंने तीन घंटा आप मैंस को अर्थात दोस्तों मेरा कहने का मतलब यह है कि तीन subject हमारे पास हो रहे हैं लेकिन तीन subject में आप तीनों subject को बिल्कुल भी मत पढ़िए क्योंकि आपको confusion पैदा कर सकता है चलिए मैं बाता देता हूँ जैसे physics और chemistry को हम कम से कम पढ़ रहे हैं तो आप दूसरा दिन आज अगर physics और math और physics को आज पढ़ रहे हैं तो chemistry को आज आप खोल के मत देखे क्योंकि आपको confused कर सकता है तो अगला वाला जो समय होगा आने वाला का दिन होगा उस दिन आप physics और chemistry को ले लिजिए या फिर आप math या chemistry को ले लिजिए अरफात मेरे कहने का मतलब यह है कि आप लोग दो सब्जेक्टों को per day 3-3 घंटे के हिसाब से आप पढ़ी लिजिए ठीक है आप लोग समझ पा रहे होंगे दोस्तों उसके बाद मैंने जो अगला आप पाइंट आउट किया है अब देखें यहां पर बात यह आ रहा है विकली टेस्ट होना चीए आपको मैं 6 घंटा जो है साथ दिन पढ़ने के लिए नहीं बोड़ा हूं यहां पर जो 6 घंटे हैं 6 देन के लिए पढ़ना है आपको 6 दिन की तयारी करनी है 6 दिन तयार हो ने के बाद आपका जो तयारी हो जाएगी उसके बाद आप जो है एक विकली टेस्ट जरूर से तयार किजिए आप सेंपल पेपर ले लिजिए या इंटरनेट के माध्यम से गूगल कर लिजिए आपके पास बहुत सारे पेपर आपको देखने को मिल जाएंगे तो यहां प कौन से सब्जेक्ट में आपका विक पता चल रहा है आप कौन से सब्जेक्ट का पेपर आपके साथ नहीं मन रहा है उस सब्जेक्ट को आप चैन कर लिजिए और नेश्ट दिन उसी पेपर की तैयारी के लिए उसको थोड़ा सा जादा टाइम दे दिजिए तो यहां पर आ 20 days के बाद क्या करें देखे हमारे पासस अभी समय है लेकिन में 20 दिन का प्लान बनाया हूं हमारे पासतों अभी 30 दिन है तो 10 दिन में हम क्या करेंगे तो अपका क्या है डेली आ फेपर स्वालों किले है क्योंकि हमारी तैयारी तो पूरी तरिके दिन है उस पर आप डेली पेपर को स्वाल्ड कीजिए उसको लिए भी आप उसके लिए भी आप टाइम जो है डिवाइट कर लिजिए कि उसकी हम कौन सा पेपर को किता बजी या तो फिर आप एक दिन में एक ही पेपर करो या दो पेपर करो मैं तो कहता हूं कि आप एक दिन म से फॉलो करोगे तो आप निच्चित रूप से 90 प्लस से भी नंबर आपको आ जाएगा क्योंकि कम्पिटेशन बहुत जादा है और तो यहां पर आपको फॉलो करना पड़ेगा लेकिन यह 20 डेस जो प्लान है उसको अगर आप फॉलो कर लेंगे तो निच्चित है आपका पीपीटी पीएटी पीपीएस्टी जो भी सब्जेक्ट है ओ आप बिल्कुल क्रेक कर जाएंगे और आपको इंजिरिंग कॉलेज में बिल्कुल दाखिला मिल जाएगा दोस्तों लेकिन आप क्या सहमत है इस 20 डेस के लिए क् आपका मन करता है अगर आप इस 20 डेस का प्लान अगर बना लेते हैं तो आपको कहीं न कहीं मुझे आप ये ठान लिजे कि मुझे 90 प्लस नंबर पाने है तो ओ आपका दिल गवाही देता रहेगा और आप अधिक से अधिक पढ़ने के लिए उसाहित होते रहेंगे और आप और आप आसानी के साथ कम से कम 6 घंटा जरूर से पढ़ लेंगे चलिए दोस्तों अगर आप कोचिंग नहीं कर रहे हैं तो आप सेलफ ऐस्टेडी जरूर से कर लिजे अगर कोचिंग कर भी रहे हैं तो आप अपना सेलफ ऐस्टेडी को बिलकुल से ध्यान दीजिए दोस्त तो अगर इसी प्रकार से और वीडियो चाहिए तो आप मेरे ऐसे नए नए वीडियो के लिए आप मेरे यूटुब चैनल को सस्क्राइब कर लिजे सस्क्राइब होते ही बेल आइकन को दबाना ना भूले दोस्तो आज का वीडियो मैंने 20 डेस प्लान बनाया है ओ वीडियो आ आजकी इस वीडियो में इतना ही चैनल सस्क्राइब नहीं किये हो तो जरू से चैनल को सस्क्राइब कर लिजे चलिए आजकी वीडियो में इतना ही और किसी अच्छे कॉंटेंट के साथ फिर मुराकात होगी जब तब के लिए जय हिंध वंदे मांतरम